indianyoutuberanshu में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ दस ऐसे उपाय जिनसे आप अपने स्किन को ब्राइट कर सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहला है हल्दी और दूध को आपको मिक्स करना है। इसका आप पेस्ट बना लें और कुछ थोड़ी देर के लिए इसको आप ऐसे ही छोड़ दें। फिर अपने चेहरे पर अप्लाई करें। जब ये सूख जाए तो इसको आप वॉश कर दें। आप हफ्ते में इसको दो से तीन बार कर सकते हो। दूस
मत बनाओ।
और अब है दूसरा दूसरा है आलू को नेचुरल लाइटनिंग देता है आलू। तो करना क्या है आपको, आलू को नेचुरल स्किन लाइटनिंग माना जाता है, इसीलिए आलू के दो टुकड़े करें और उसको अपने चेहरे पर मालिश करें। कम से कम पंद्रह मिनट तक रगड़ने के बाद चेहरे को यूं ही रहने दें और उसके बाद में पानी से धो दें, तो इससे भी रंग साफ होता है। तीसरा है मसूर की दाल। मसूर की दाल भी गोरी रंगत पाने के लिए बहुत ही अच्छा उपाय है। इसके लिए मसूर की दाल लें और उसको पीस कर उसमें अंडे की जर्दी मिला लें। आप थोड़ा सा शहद और दही भी मिला लें। अब इसका एक मास्क बनाकर चेहरे पर अच्छी तरीके से लगाएं और सूखने दें। जब यह हल्का हल्का सूखने लगे तो धीरे धीरे हाथों से मसाज करें और गुनगुने पानी से धो दें। हफ्ते में आपको ये एक बार या दो बार करना है, जब भी आपको समय मिले। इससे भी आपका रंग साफ होगा। नेक्स्ट है नींबू और टमाटर। ये फेयर स्किन के लिए माने जाते हैं। करना क्या है, इनमें विटामिन सी होता है और, और इसमें जो ये एलिमेंट होता है ना, वो रंग साफ करने के बहुत काम आता है। इसके लिए एक टमाटर और एक नींबू के जूस को साथ में मिलाकर आप चेहरे पर लगा लें। कॉटन की सहायता से लगा लो और इसके बाद में आप इसको सूखने दो, देन वॉश कर दो। तो इससे भी चेहरे का रंग साफ होता है। आपको हफ्ते में दो से तीन बार इसको लगा सकते हैं। चेहरे का रंग निखारने के लिए सबसे आसान तरीका है, आप भाप ले सकते हो, स्टीम ले सकते हो। स्टीम लेने से ना आपके चेहरे का रंग साफ होता है और जितनी भी चेहरे की गंदगी है वो साफ हो जाती है। नेक्स्ट आता है संतरे और पपीते का गूदा निकाल कर उसे अच्छी तरीके से मैश कर लो और चेहरे पर लगाओ। तो इससे भी अगर आप ऐसा रोज़ाना करते हैं तो आपका चेहरा साफ हो जाता है। नेक्स्ट है दूध। रंग गोरा करने के लिए सबसे अच्छा मददगार है, खास करके कच्चा दूध। तो कच्चे दूध को आपको रुई की सहायता से अपने चेहरे पर भिगोकर सुबह-सुबह लगाना है और सूखने देना है। इसके साथ में जब आप चेहरा वॉश करें, आराम से वॉश कर दीजिए। इसको डेली आप कर सकते हो। ऐसा डेली करने से भी चेहरे का रंग साफ होता है। आंवला खाने से भी चेहरे का रंग साफ होता है। इसके लिए आप आंवला किसी भी फॉर्म में खा सकते हो, या तो मुरब्बा के फॉर्म में खाएं या फिर आप अचार के रूप में भी आंवला खा सकते हो, या फिर आप आंवला कच्चा भी खा सकते हैं। ऐसा करने से आपका चेहरे का रंग साफ होता है।
अंडे में शहद और थोड़ी सी चीनी मिलाकर अगर आप चेहरे पर लगाते हैं और थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ दें, इसके बाद हल्के हाथ से मसाज करें और गुनगुने पानी से आप इसको धो दें। तो ऐसा अगर आप हफ्ते में दो से तीन बार करती हैं तो आपके चेहरे की रंगत साफ़ हो जाती है। नेक्स्ट है गोरे और साफ़ रंग के लिए तरबूज और खीरा भी बहुत अच्छे उपाय हैं। इसके लिए या तो खीरे और तरबूज के टुकड़े को काट कर धीरे धीरे आप चेहरे पर मालिश कर लो, या फिर खीरे के टुकड़ों को भी आप अपने चेहरे पर रगड़ सकते हो। अदरवाइज़ आप तरबूज का जूस निकाल लें और उसमें थोड़ा सा नींबू मिला लें। नींबू में विटामिन सी होता है, इसमें विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है। इस मिश्रण को चेहरे पर अच्छे तरीके से मिलाकर लगा लें। थोड़ी देर सूखने के बाद गुनगुने पानी से आप धो लें। इस तकनीक को अगर आप ऐसे हफ्ते में दो से तीन बार करते हैं तो आप अपने चेहरे का रंग साफ़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे, बहुत ही घरेलू नुस्खे हैं। आप इनमें से अगर दो नुस्खे भी कर लेती हैं वीक में तो इससे आपका रंग साफ़ हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you so much.